चंडीगढ़ मेयर चुनाव पर एससी का बड़ा फैसला। एससी के फैसले पर बीजेपी पर भड़के राहुल गांधी, पीएम मोदी को लेकर दिया कैसा बयान। चंडीगढ़ मेयर चुनाव में गड़बड़ी के मामले पर सुप्रीम कोर्ट में मंगलवार को सुनवाई हुई। इस सुनवाई के दौरान CJI DY chandrachud की अध्यक्षता वाली बेंच ने मेयर इलेक्शन के रिटर्निंग ऑफिसर Anil Masih की तरफ से अवैध करार दिए गए सभी आठ वोटों को मान्य घोषित कर दिया। शीर्ष अदालत के इस निर्णय पर कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, राहुल गांधी समेत पार्टी के कई नेताओं ने अपनी अपनी प्रतिक्रिया जाहिर की है। बात अगर राहुल गांधी की करें तो राहुल गांधी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पोस्ट शेयर कर लिखा, लोकतंत्र की हत्या की भाजपाई साजिश में मसीहा सिर्फ मोहरा है, पीछे मोदी का चेहरा है। तो वहीं कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पोस्ट शेयर करते हुए कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने लोकतंत्र को निरंकुश बीजेपी के दंश से बचा लिया है, जिसने गंदी चुनावी गड़बड़ी को अपनाया था। बीजेपी इस हेराफेरी के सहारे चुनाव जीत रही थी। उन्होंने इस चुनाव के सहारे बीजेपी पर हमला बोलते हुए कहा है कि Chandigarh Mayor Election में संस्थागत तोड़फोड़ मोदी शाह की लोकतंत्र को रौंदने की कुटिल साजिश का एक बड़ा छोटा सा नमूना मात्र है। इसके साथ साथ मल्लिकार्जुन खड़गे ने सभी भारतीयों से आह्वान किया कि उनको संविधान पर हुए इस हमले का सामूहिक रूप से मुकाबला करना चाहिए। उन्होंने आगामी लोकसभा चुनाव 2024 का जिक्र करते हुए कहा कि हमें कभी नहीं भूलना चाहिए कि अगले चुनाव में हमारा लोकतंत्र चौराहे पर होगा। वहीं इस पूरे मामले पर कांग्रेस नेता सचिन पायलट का एक बड़ा बयान सामने आया है।
I welcome the Supreme Court's judgment. In fact, we should see if the, if the institutions like the Election Commission, if the authority and credibility is undermined, it does not argue well for our democracy. And I'm surprised how uh, the election in Chandigarh were conducted, uh, and uh, uh, it took the Supreme Court to intervene and set the record straight. I think it should be an example for future uh, functioning of the EC.
Chandigarh mayor चुनाव पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर पंजाब कांग्रेस के अध्यक्ष अमरिंदर सिंह राजा वारिंग कहते हैं, कहीं ना कहीं हमने न्याय की उम्मीद खो दी थी, लोगों ने न्यायपालिका से भी उम्मीद खो दी थी। आज का फैसला सुप्रीम कोर्ट लोकतंत्र की जीत है।
आज मैं बड़े अरसों बाद बहुत खुश हूं कि कहीं ना कहीं हमें उम्मीदें खत्म हो गई थी। बहुत बार न्यायपालिका के ऊपर भी क्वेश्चन मार्क लगते रहे और दबी आवाज में देश के लोग ये महसूस करते थे कि इंसाफ कहां मिलेगा। लेकिन आज बड़े अरसों बाद, और दो चार दिन पहले एक और वर्डिक्ट आया था, जिस प्रकार से वो जो इलेक्ट्रोल बॉन्ड का, जिस प्रकार सुप्रीम कोर्ट ने आज का निर्णय लिया है, मैं समझता हूं ये लोकतंत्र की जीत हुई है।
आपको बता दें, सुप्रीम कोर्ट ने 30 जनवरी के चुनाव के संचालन में गंभीर खामियां पाए जाने के बाद निर्वाचन अधिकारी Anil Masih, जो बीजेपी नेता हैं, के खिलाफ कदाचार के लिए मुकदमा चलाने का भी आदेश दिया। शीर्ष अदालत ने स्पष्ट किया है कि वो पूरी चुनावी प्रक्रिया को रद्द नहीं कर रही है और खुद को मतगणना प्रक्रिया में गलत कार्यों से निपटने तक ही सीमित रख रही है, जिसके कारण कुमार के पक्ष में डाले गए आठ वोट असामान्य हो गए थे। प्रधान न्यायाधीश dy chandrachud की अध्यक्षता वाली पीठ ने कहा कि ये स्पष्ट है कि मसीह ने जानबूझकर आठ वोटों को विरूपित करने का प्रयास किया। बीजेपी ने 30 जनवरी को चंडीगढ़ महापौर चुनाव में कांग्रेस आप गठबंधन के खिलाफ जीत हासिल की थी। महापौर पद के लिए बीजेपी के मनोज सोनकर ने आपके कुलदीप कुमार को हराया था। सोनकर को अपने प्रतिद्वंदी के 12 वोटों के मुकाबले 16 वोट मिले थे। सोनकर ने रविवार को महापौर पद से हालांकि इस्तीफा दे दिया था। फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। अपडेट्स के लिए बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।